वर्तमान समय में किसानों के सामने सबसे बड़ी समस्या आ रही है कि जो जंगली जानवर है, नील गाय है, सुअर है और जो आवारा पशु है जैसे गाय और ये अभी जो फसलों को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा रहे हैं। अच्छी खासी फसल तैयार हो जाती है और एक रात के अंदर जंगली जानवर उसको बिल्कुल नष्ट कर देते हैं। और इसका एक ही समाधान है कि आप अपने खेत के चारों तरफ तारबंदी कराएं। अन्य बहुत सारे जुगाड़ है लेकिन वो जुगाड़ इतने सक्सेसफुल नहीं है। इसका सबसे परमानेंट उपाय यही है कि आप अपने खेत के चारों तरफ तारबंदी कराएं। और जो भाई अपने खेतों में तारबंदी कराना चाहते हैं तो उनको ये पता नहीं कि मैं एक एकड़ में तारबंदी कराऊंगा तो मैं मुझे कितना खर्च आएगा, मेरे पास कितने पैसे होने चाहिए। नमस्कार किसान भाइयों, मैं आज इस वीडियो में आपको विस्तृत रूप से जानकारी दूंगा कि एक एकड़ में अगर आप तारबंदी करा रहे हैं तो आपको किन किन सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी, कितना खर्च आएगा, कितनी लेबर लगेगी, सारी जानकारी इस वीडियो में दूंगा। मैं बहुत रिसर्च के बाद वीडियो बनाता हूं किसान भाइयों, तो वीडियो को लाइक करके मुझे मोटिवेट ज़रूर करें तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेवे। किसान भाइयों, अगर आप अपने खेत में तारबंदी कराना चाहते हैं तो तारबंदी के लिए आपको जिन जिन सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी उस सामग्री की बात करें तो आपको खंभों की ज़रूरत पड़ेगी। खंभे ये जो आप पीछे देख रहे हैं इस तरह के सीमेंट के खंभे भी आप मंगा सकते हैं या फिर आप जो पत्थर के खंभे होते हैं वो भी मंगा सकते हैं। खंभों के साथ में आपको जो जाली होती है, इस जाली की ज़रूरत पड़ेगी। ये जाली दो तरह की आती है, एक तो ये इस तरह की आती है जो घूतमा जाली होती है और एक वेल्डिंग वाली आती है। दोनों में से आप किसी भी तरह की जाली ले सकते हैं। इसके अलावा इस जाली को सपोर्ट देने के लिए आपको तार की ज़रूरत पड़ेगी। ये देख सकते हैं आप, इस तरह के हमने कांटे वाले तार लगाए हैं। इससे क्या होगा कि जाली को थोड़ी मजबूती मिल जाएगी और आवारा पशु इस जाली को तोड़ नहीं पाएंगे। इन सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी और इसके अलावा आपको लेबर की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले बात करते हैं कि ये जो खंभे हैं, ये खंभे किस रेट में आएंगे। खंभे भले आप पत्थर वाले लो, भले ये सीमेंट वाले लो, दोनों खंभे आपको दो सौ पचास रुपये के आसपास पड़ेगा एक खंभा। दस बीस रुपये का अलग अलग एरिया में डिफरेंस हो सकता है, लेकिन अभी जो मार्केट में रेट चल रही है वो दो सौ पचास रुपये एक खंभे की रेट चल रही है। अगर आप जाली लेने जाएंगे मार्केट में, अगर आप अच्छी क्वालिटी की जाली लेते हैं तो सत्तर से लगाकर अस्सी रुपये किलो आपको जाली पड़ती है। और ये चार हज़ार रुपये का ये कांटे वाले तार का बंडल आता है, एक से दो बंडल आपके एक एकड़ में पर्याप्त होते हैं। अगर आप तारबंदी कर रहे हैं तो ये जो खंभे हैं, इन खंभों की दूरी आपको दस फीट रखनी है। दस फीट से ज़्यादा दूरी नहीं रखनी है। दस फीट से ज़्यादा दूरी रखोगे तो तार की जो जाली है ये इधर उधर झुक सकती है और आपको इतनी सेफ्टी नहीं मिलेगी। इसलिए इन खंभों की दूरी दस फीट रखें, दस फीट से ज़्यादा ना रखें।
अगर आप इन खंभों को लगा रहे हैं तो आपको लेबर की ज़रूरत पड़ेगी। लेबर एक खंभा लगाने के दो सौ रुपये लेती है। दो सौ रुपये में आपके खंभे खड़े कर देगी और उसके साथ में जो जाली और वायर भी खींच देगी, सारा काम एक खंभे के हिसाब से वो लेते हैं, रेट दो सौ रुपये लगती है। लेबर को आप डायरेक्ट ठेका दे सकते हैं या फिर मजदूरी के हिसाब से भी रख सकते हैं। ठेका देने वाला काम सही रहता है क्योंकि उसमें वो उनके हिसाब से लेट सेट काम करके जल्दी काम करके दे देते हैं। अगर एक एकड़ में खंभों की बात करें तो इस तरह के खंभे लगभग आपको 200 के आसपास खंभे चाहिए, 200 खंभे चाहिए। और 200 खंभों की अगर हम रेट की बात करें तो लगभग पचास हज़ार के आसपास आपके खंभों की रेट आएगी। अगर आप एक एकड़ के लिए जाली लेके आएंगे तारबंदी के लिए, जाली और उसके साथ में जो वायर लगेगा उसकी कॉस्ट पचास हज़ार रुपये ही आएगी। और अगर लेबर की कॉस्ट की बात करें तो भी वो लगभग पचास हज़ार रुपये के आसपास लेबर की कॉस्ट आएगी। अगर हम इन सारी कॉस्ट को जोड़ते हैं तो आपके तकरीबन एक लाख पचास हज़ार रुपये का खर्च हो जाएगा। एक लाख पचास हज़ार रुपये में आप एक एकड़ की तारबंदी करा सकते हैं। एक एकड़ में लगभग तीन बीघा होता है। अगर आप बीघा के हिसाब से कैलकुलेशन निकालना चाहते हैं तो भी निकाल सकते हैं। एक बीघा में लगभग पचास हज़ार रुपये का खर्च होगा टोटल, और एक एकड़ में डेढ़ लाख रुपये यानी कि एक लाख पचास हज़ार रुपये का खर्च होगा। इस खर्च में हमने जो आप फाटक बैठाते हैं उस फाटक का खर्च हमने नहीं जोड़ा है। फाटक का खर्च आपके दस से पंद्रह हज़ार रुपये अलग हो जाएगा, या फिर आप इस तार से ही कुछ जुगाड़ वाली जाल फाटक भी बैठा सकते हैं। तो फाटक की कॉस्ट नहीं जोड़ी हमने, सिर्फ तारबंदी की कॉस्ट जोड़ी है। और अगर इस तरह तारबंदी करेंगे आप और नीचे इन कांटे वाले तार का अगर आप सपोर्ट दोगे तो जंगली जानवर नीचे से भी नहीं घुस पाएंगे, क्योंकि जो सुअर होते हैं वो नीचे से जाली को चौड़ी करके अंदर घुस जाते हैं। लेकिन अगर इस तरह के कांटे वाले तार का नीचे अगर आप सपोर्ट दोगे, तीन सपोर्ट देना है, नीचे, बीच में और ऊपर सपोर्ट दोगे तो आपके वो सुअर भी इस जाली को नहीं तोड़ पाएंगे और जाली आपके लंबे टाइम टाइम तक टिकेगी। किसान भाइयों, आपको जानकारी कैसी लगी? अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देवे, तथा अगर आपने अपने खेत में कभी तारबंदी कराई हो और आपने कॉस्ट निकाली हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको एक एकड़ में कितनी कॉस्ट पड़ी। खेती से संबंधित ऐसे साइंटिफिक वीडियो के वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेवे तथा बेल आइकन को ऑन कर देवे।